में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Daktarin Gel एक एंटीफंगल दवा है जिसका इस्तेमाल त्वचा के फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह एथलीट फुट, जॉक खुजली, थर्श, दाद और सूखी, परतदार त्वचा जैसे संक्रमण का कारण बनने वाले कवक को मारकर काम करता है। Daktarin Gel का उपयोग आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। इसका अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करना चाहिए। अपनी आवश्यकता से अधिक उपयोग न करें, यह आपकी स्थिति को तेज़ी से साफ नहीं करेगा और केवल दुष्प्रभाव बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमण आमतौर पर दो से छह सप्ताह के बाद ठीक हो जाते हैं। आपके डॉक्टर ने जितना कहा है उससे अधिक समय तक दवा का उपयोग न करें और यदि दो से छह सप्ताह के उपचार के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो उसे बताएं। प्रभावित क्षेत्र को साफ और सूखा रखकर और संक्रमण का इलाज करने से पहले और बाद में हाथ धोकर दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। यदि आपके पास एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चड्डी अच्छी तरह से धो लें और यदि संभव हो तो अपने जूते रोजाना बदलें। इस दवा का उपयोग करने के सबसे आम Side effects में आवेदन की साइट पर जलन, जलन, खुजली और लाली शामिल है। यह त्वचा का सूखापन, छिलका या फफोला भी पैदा कर सकता है। ये आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर एलर्जी की प्रतिक्रिया हो सकती है तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके संकेतों में दाने, होंठ, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या, चक्कर आना या बेहोशी और मतली शामिल हैं। ऐसा होने पर आपातकालीन सहायता प्राप्त करें। अपनी आंखों के सीधे संपर्क से बचें। सीधे संपर्क के मामले में अपनी आंखों को पानी से धोएं और तत्काल चिकित्सा सहायता लें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य दवा का उपयोग किया है जिसमें स्टेरॉइड होता है या किसी अन्य एंटीफंगल दवा से एलर्जी की प्रतिक्रिया होती है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब इसकी स्पष्ट रूप से आवश्यकता हो। अपने डॉक्टर से पूछें कि क्या यह सुरक्षित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।